सबसे पहले तो आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ नवरात्रि स्पेशल व्रत में सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाले ये साबूदाने की kheer की रेसिपी। और आज इस kheer को हम बिना साबूदाना को भिगोए एकदम मिनटों में बनाकर तैयार करेंगे। वैसे तो साबूदाने की kheer आप कई बार बनाए होंगे, लेकिन एक बार इसे ऐसे बनाकर देखिएगा, ना ही ये जलेगी ना ही kheer फटेगी, एक एक दाना एकदम मोती की तरह खिले खिले बनेंगे। साथ ही इस वीडियो में वो सारे टिप्स और ट्रिक्स शेयर करूंगी जिससे कि इसे बनाने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए बिना देरी किए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो एकदम गाढ़ी क्रीमी रबड़ीदार ये बहुत ही स्वादिष्ट साबूदाने की kheer बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप ये बड़े साइज़ वाला साबूदाना लिया है। अगर आप वज़न में देखें तो लगभग ये 100 ग्राम है। बाज़ार में हमें तीन साइज़ का साबूदाना मिल जाता है। एक तो ये जो बड़े साइज़ का है, ज़्यादातर इसे हम नमकीन बनाने के लिए यूज़ करते हैं, और दूसरा ये जो मीडियम साइज़ में आता है जिसे हम खिचड़ी और kheer बनाने के लिए लेते हैं, और एक इससे भी छोटा दाना आता है जिसे कि हम मोती दाना बोलते हैं, उसे भी हम kheer बनाने के लिए लेते हैं। इसकी kheer तो हम हर बार बनाते हैं। आज इस साबूदाने की kheer को हम बड़े वाले साबूदाना से बनाएंगे। तो सबसे पहले एक भारी तले की कढ़ाई को गर्म करके इसमें हम एक से डेढ़ बड़ा चम्मच घी डालेंगे। जैसे ही घी मेल्ट होकर हल्का सा गर्म हो जाए, इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स को फ्राई होने के लिए डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने 12 से 15 बादाम, 12 से 15 काजू और साथ में एक बड़ा चम्मच चिरौंजी डाला है। गैस की फ्लेम को एकदम लो पे रखेंगे और लगातार चलाते हुए इसे सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। ध्यान रखिएगा कि काजू बादाम को फ्राई होने में ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगेगा और इसकी जो क्वांटिटी है ना वो भी आप अपने पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर जो भी आपको पसंद ना हो उसे पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। देखिए सिर्फ दो मिनट में ही काजू के ऊपर हल्का सा कलर आने लगा है। तब इस स्टेज पे इसमें हम किशमिश डालेंगे। ध्यान रखिएगा कि किशमिश को फ्राई होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। एकदम लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए सिर्फ आधा से एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। जैसे ही किशमिश ज़्यादा फ्राई होगा इसमें एक अलग सी करवाहट आ जाएगी। देखिए सिर्फ 30 से 40 सेकेंड में ही एक एक करके सभी किशमिश फूल चुके हैं। तो बस इससे ज़्यादा इसे फ्राई बिल्कुल भी नहीं करेंगे। फटाफट इन सभी को कढ़ाई से निकालकर अलग प्लेट में रखेंगे। देखिए काजू बादाम का जो कलर है ना, इसे मैंने ज़्यादा डार्क नहीं किया है। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद इसे चॉप करेंगे। अब ये जो कढ़ाई में बचा हुआ घी है इसमें हम साबूदाना को डालकर फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई पे रखेंगे और धीरे-धीरे लगातार चलाते हुए इसे हम तीन से चार मिनट के लिए भुनेंगे। देखिए कुछ सेकंड में ही साबूदाना फ्राई होकर फूलने लगा है। ऐसे घी में भुने हुए साबूदाना को जब हम दूध में पकाएंगे तो इसके जो दाने हैं ना वो बहुत ही जल्दी पक जाते हैं और घी की वजह से kheer का जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है।
देखिए एक एक दाना कैसे पॉपकॉर्न की तरह फूल गया। इसका जो साइज़ है ना वो भी डबल से भी ज़्यादा हो चुका है। तो जब एक एक करके सभी साबूदाना ऐसे फूल जाए उसके बाद भी इसे हम दो मिनट के लिए और फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर तक सिक जाए। और अगर थोड़ा बहुत कसर रह गया तो इसे आगे दूध में पकाएंगे। साबूदाना को फ्राई करते हुए मुझे यहाँ पे लगभग चार मिनट हो चुके हैं और देखिए अब इसका जो कलर है ना वो हल्का सा चेंज होने लगा है। तो अब इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को एकदम लो करके इसमें हम दूध ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे एक लीटर फुल फैट मिल्क को पहले से ही एकदम अच्छे से उबाल कर रखा था। ध्यान रखिएगा कि डायरेक्ट कच्चा दूध इसमें नहीं डालेंगे, नहीं तो हो सकता है कि kheer फट जाए। अब जब तक इसमें उबाल आना स्टार्ट ना हो जाए थोड़ी देर के लिए गैस की फ्लेम को हाई पे रखेंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा कि इसे हमें छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। धीरे धीरे इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि दूध तले से लगे नहीं। देखिए कुछ देर में ही इसमें उबाल भी आने लगा है। तो अब इस kheer के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसमें हम थोड़ा सा केसर डालेंगे। अगर घर में है केसर तो ज़रूर डालिएगा और अगर ना हो तो इसे बिना केसर के भी बना सकते हैं। अब गैस की फ्लेम को यहाँ पे हम एकदम लो करेंगे और लो फ्लेम पे ही इस kheer को लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाएंगे। ध्यान रखिएगा कि हर दो मिनट में इसे हमें एक बार चला ज़रूर लेना है ताकि ये नीचे से जले नहीं। ध्यान रखिएगा कि गैस की फ्लेम को हाई या फिर मीडियम बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो फिर क्या होगा कि साबूदाना पकने से पहले ही दूध एकदम गाढ़ा हो जाएगा। और किनारों पे ये जो मलाई जमने लगती है इसे भी खरोच के दूध में ही मिलाते जाएंगे ताकि ये kheer एकदम गाढ़ी, क्रीमी और रबड़ीदार बने। इस साबूदाने की kheer को पकाते हुए मुझे यहाँ पे लगभग पंद्रह से सत्रह मिनट हो चुके हैं और देखिए अब ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। साबूदाना का एक एक दाना अच्छे से फूल कर ट्रांसपेरेंट हो चुका है और अंदर तक ये अच्छे से पका हुआ है। कितनी आसानी से ये टूट गया। अब मीठा करने के लिए इसमें हम तीन से चार बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा चीनी और ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप मीडियम मीठा पसंद करते हैं तो इतना चीनी एकदम परफेक्ट है। जैसे जैसे चीनी मेल्ट होगा kheer की जो कंसिस्टेंसी है ना वो थोड़ी सी पतली होगी। एक बार मिला लेने के बाद अब इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसमें हम एक चौथाई छोटी चम्मच की कूटी हुई इलायची डालेंगे। साथ में ये जो ड्राई फ्रूट्स को हमने फ्राई करके रखा था उसे भी डाल देंगे। काजू के मैंने दो टुकड़े किए हैं और बादाम को बारीक चॉप किया है। थोड़ा सा नट्स को मैंने बचा लिया है जिसे हम आगे गार्निशिंग में यूज़ करेंगे। और अब इसे ज़्यादा पकाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, एकदम धीमी आंच पर सिर्फ दो मिनट के लिए और पकाएंगे। दो मिनट हो चुके हैं और अब ये एकदम गाढ़ी क्रीमी रबड़ीदार साबूदाने की kheer पूरी तरह से बनकर तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी को भी देखिए, एकदम परफेक्ट है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये थोड़ा और भी थिक हो जाएगा, तो इससे ज़्यादा इसे गाढ़ा बिल्कुल भी नहीं करेंगे, नहीं तो ठंडा होने के बाद ये एकदम जम सी जाएगी।
और देखिए ना ही ये फटा है, ना ही जला है और ना ही ये kheer चिपचिपा सा बना है। साबूदाना का एक एक दाना मोती की तरह खिला खिला है। अब आपको जैसा भी पसंद है, गरम गरम या फिर ठंडा होने के बाद आप अपने पसंद के अनुसार इसे सर्व कर सकते हैं। कोई भी व्रत हो, साबूदाने की kheer तो हम ज़रूर बनाते हैं। एक बार इसे ऐसे बनाकर देखिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको ये पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और अपने चैनल Shivani's kitchen को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।